चिंद्वाणा में हैरान करने वाला मामला सामने आया है यहां एक डॉक्टर की धोकला खाने से मौत हो गई 20 मैई को उसकी शादी थी गुरुवार सुबह वनास्ता कर रही थी उसने धोकला खाया और इस दोरान उसे अचानक से ठसका लग्या काफी देर तक खास्ती रह गई वही परजन ने पानी पिलाया पर हालात में सुधार नहीं वापल की हालत और पिगड़ गई परजन उसे लेकर अस्पिताल पहुँचे जहां इलाज के दोरान उसने डम तोड़ दिया वहीं इस घटना के बाद पूरा परिवार सदमे में है यह पूरा मामला पश्चिम बुद्वारी बाजार का है SGOP संतोज डेहरिया के मताबिक अप्रमोध महादेव रायक काले की वेटी मेघा काले की 20 मई को शहनाई लॉन से शादी थी बाराद पूर्णे से आने वाली थी, शादी की रस्में भी चल रही थी, सबी घर में खुश थे गुरुबार सुबर मेघा ने नास्ते में ढोकला खाया और इसी दौरान उसे ठसका लगा हालत बिगरने पर परजन अंजिला अस्पताल लेकर गए जहां इलाज के दौरान उसकी माथ हो गई वहीं मौके से नास्ते के सैंपल लिए गए हैं जिसमें एफसल की टीम को जाज के लिए भेजा गया है आनंद हॉस्पिटल के डाइरेक्टर डॉक्टर अतने स्रकवनसी ने बताया कि परजनों के द्वारा बताई गई परेशानी के अलावा यूती का एडमिट करने के दौरान बीपी 95-60 था वहीं अस्पिटल में डॉक्टर ने लोग बीपी पर ड्रीप लगाने के लिए बोला लेकिन यूती के परजनों ने इंकार कर दिया परजन जैसे ही उसे अस्पिटल से बाहर ले जाने के निकले अचानक उसकी तवियत बिगड़ गई और माथ हो गई परजनों ने नीजी अस्पिटल को लिखित में दिया कि हमको पोस्ट मॉटम नहीं करवाना है हलाकि दुलहन के मामा पोस्ट मॉटम करवाना चाते थे लेकिन पिता इससे इंकार कर रहे थे बताया जाता है कि मेगा की कोई मेडिकल हिस्ट्री नहीं थी मेगा की प्राधमिक सिक्षा शिंदवाडा के केंदरी विद्याला और हायर एजूकेशन नासिकवा बॉम्बे से हुई उसने MBBS और MD की डिग्री ली थी वो बॉम्बे में ही अपनी सेवाय दे रही थी जहां उसका 2021 पे पूरा निवासी परिवार में एक इंजीनियर से रिष्टा तै हुआ था लॉकडाउन की वज़ा से शादी लेट हो गई गुलवार को दूला और उसके परिवार के 15 लोग पूरा से फ्लाइट से नागपूर पहुँच चुके थे जैसे ही गटना की जानकारी लगी तो दूले के पिता की भी तब्यद बिगड़ गई इसके बाद दूला और उसके साथ आए लोग डागपूर से पूरा वापस चले गए जिलाज पताल भरती कराये गया और जिलाज पताल में उसकी मृत्त्य होगी है अधी जहां चल रही है कि इस कारण से कोई मृत्त्य हुई है पानी वगेरा और बादी बहुत परदा जब चल लिया गया है एफेशल भेज के जो है उसकी पूरी कारवाई करें